ये विडियो साइन्स क्लास 10 चैप्टर 12 का पार्ट 13 है और इसके पहले के वीडियो में हम लोगों ने रेजिस्टर इन सिरीज को देखा था पर वहाँ पर हम लोगों ने अभी numerical को solve नहीं किया है तो आगे के भाग में दोनों numerical को हम लोग एक साथ solve करेंगे तब देख सकते हैं registers in parallel यहाँ देख सकते हैं registers को parallel में यहाँ पर दिखाए गया है तो मैंने बताया आपको यदि इन रेजिस्टर को जैसे कि यहां तीन रेजिस्टर लिए गए हैं R1, R2 और R3 तीनों के एक एंड को एक साथ और इस तरीके से दूसरे एंड को एक साथ यदि जोड़ दिया जाए और इस प्रकार से एक सरकित का फार्मेशन करेंगे तो इसे ही हम लोग क्या बोलेंगे तो यह पैरलल कंविनेशन में भी हम लोग आई का मान देखेंगे अलग-अलग रेजिस्टर में आई का मान देखेंगे क्योंकि यह रेजिस्टर क्या है? R1, R2, R3 है तो हम लोग देखेंगे कि ये पूरे जो circuit है उसमें आई कमान क्या होता है अलग-अलग जो resistor है उसमें आई कमान क्या होता है फिर हम लोग देखना चाहेंगे कि ये पूरे circuit का potential difference क्या होता है या फिर अलग-अलग जो resistor है उसका potential difference क्या होता है इसी के लिए यहाँ प्रयोग किया गया है और इन बातों को जो हम लोग यहाँ पर देखेंगे उसे हम लोग याद रखेंगे क्योंकि इसका उपयोग आगे की और होता है तो यहाँ देख सकते हैं इस प्रकार से सर्कीट बनाए गया है पैरलल में आपको R1, R2 और R3 कंबाइन किया गया है और सबसे पहले में यहाँ पर आप देखेंगे वोल्ट मीटर लगाए गया है और अमीटर लगाए गया है तो आपको सबसे पहले क्या करना है पैरलल में इसको लगा देना है और उसके बाद आपको अमेटर के सहायता से आपको यहाँ पर I कमान निकालना है और दूसरा क्या करना है वोल्ट मेटर के सहायता से आपको पोटेंशल डिफरेंस कमान निकालना है इसके बाद आपको अलग-अलग ये R1, R2, R3 है तो अलग-अलग इनके बीच का potential difference ग्यात करना है और साथ ही साथ I का मान निकालना है तो अलग-अलग potential difference और I का मान को निकालने के लिए इस प्रकार से हम लोग arrangement करते हैं और आप देख सकते हैं यह है R1, R2, R3 तो अलग-अलग इसके potential difference को हम लोग measure करेंगे जैसे के R1 के potential difference को measure करेंगे और यहाँ पर फिर emitter से हम लोग current का मान ग्यात करेंगे ठीक इसी प्रकार से R2 से भी potential difference लेंगे और emitter से इसके current का measure हम लोग निकालेंगे और ठीक इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर भी measure करेंगे तो हम लोग देखेंगे कि यह जो equivalent यहाँ पर एक potential difference आया था ठीक वही potential difference प्रतिक resistor में यहाँ पर देखा जाएगा मानली जी कि यह potential difference 220 volt का था तो आप देखेंगे कि R1 में भी यह potential difference कितना होगा 220 volt का ही रहेगा और यहाँ भी 220 volt का रहेगा और यहाँ भी कितना रहेगा 220 volt का ही रहेगा तो यहाँ आप देख सकते हैं R का value बदल रहा है तीनों में और potential difference तीनों में क्या है एक ही आ रहा है तो I command obvious है कि यहाँ पर क्या हो जाएगा change तो यह हो जाएगा I1, यह क्या हो जाएगा I2 और यह क्या हो जाएगा I3 तो यह बात आपको याद रखना है दो-तीन बात जो मैं बार-बार बता रहा हूँ पैरलल में या फिर सिरीज में आपको याद रखना है पहला बात यहां पर क्या याद रखना है कि तीनों resistance का value अलग-अलग है लेकिन potential difference यहाँ पर क्या होगा एक ही प्रकार का तीनों में रहेगा दूसरा, तीनों से होकर अलग-अलग current का प्रवा हो रहा है जैसे कि R1 से हो रहा है आपका I1 तो R2 से हो रहा है I2 तो R3 से हो रहा है आपका I3 लेकिन अब जब आप इस पूरे circuit का एक equivalent current को देखेंगे तो आप पाएंगे यह जो I equivalent current है यह क्या हो रहा है I1 प्लस I2 प्लस क्या हो जा रहा है I3 यहाँ पर यही बात याद रखना है सिरीज में हम लोगों ने क्या याद रखा था याद करिए V is equal to V1 प्लस V2 प्लस V3 और यहाँ हम लोगों को क्या याद रखना है I is equal to I1 प्लस I2 प्लस I3 और इसी को हम लोग यहाँ पर इसी का उपयोग करके हम लोग इसको derive कर लेंगे जैसे कि मैं बता रहा हूँ I equivalent current हो गया और R क्या हो गया आपका equivalent resistance हो गया तो V is equal to IR होता है तो I बराबर क्या हो गया V बटा R तो I के लिए हम लोग क्या लिख देंगे V बटा R लिख देंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ potential difference equivalent potential difference तो V है और इधर भी हम लोग potential difference मालेंगे तो R1 में भी potential difference V है R2 में भी V है और R3 में भी क्या है V है तो यदि I1 निकलना पढ़ेगा तो हम लोग क्या लिखेंगे V βटा R1 लिखेंगे V बटा R2 लिखेंगे और I3 निकलना होगा तो क्या लिखेंगे V बटा R3 लिखेंगे तो आप देखेंगे V यहां common हो जाएगा तो V को इस प्रकार से लिख देगे V बटा R, V यदि common हो तो क्या लिखेंगे 1 बटा R1 प्लस 1 बटा R2 प्लस 1 बटा R3 और यहां V से V कट जाएगा तो equivalent resistance आप देख सकते हैं 1 बटा R is equal to क्या हो गया 1 बटा R1 प्लस 1 बटा R2 प्लस 1 बटा R3 तो इस प्रकार से यहां पर हम लोग parallel combination में देखेंगे यह formula हम लोग को use करना होता है equivalent resistance के लिए तो यह दो बात आप यदि याद रखेंगे तो आप दोनो formula को derive कर सकते हैं examination में series के लिए V याद रखना है और parallel के लिए V याद रखना है और जो मैंने बाते बताई हैं वो तो एकदम याद रखना है क्योंकि उसी से exam में प्रशन पूछे जाते हैं next chapter में भी और इस chapter में भी तो आप देख सकते हैं जैसे मैंने बताया I का मन क्या हो गया I1 प्लस I2 प्लस I3 और equivalent resistance हम लोगों ने जैसे बता R इसको मान लिया था तो ठीक जैसे मैंने बताया उसी प्रकार से आपको यहाँ पर दिखाए गया है और आप देखेंगे कि इससे 1 बटा R जो हम लोग का equivalent resistance है उसका माना जागा 1 बटा R1 प्लस 1 बटा R2 प्लस इस प्रकार से यह और भी आपने register जोड रखा है तो यह आजाएगा मान तो इसके next वीडियो में हम लोग numerical को पढ़ेंगे तो मिलते हैं आप से next वीडियो में